गाइस व्हाट्सअप, मैं दिग्विजय एक बार फिर से आपका स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। गाइस आज की वीडियो में डिस्कस करने वाला हूँ news events के बारे में। ये हमारा सेकंड एपिसोड है जो हमने सीरीज स्टार्ट करी है key to success में। सेकंड में न्यूज़ इवेंट के बारे में क्यों बात कर रहा हूँ, because ये एक बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है आप सभी की ट्रेडिंग जर्नी में। अगर आप ट्रेडिंग करते हो तो news events जिन लोगों को नहीं पता है, मैं बहुत सारी वीडियोस इस पर बना चुका हूँ, आपने चैनल के ऊपर देखी होंगी nfp के रिगार्डिंग या फिर जो मंथली न्यूज़ का कैलेंडर रहता है उसके रिगार्डिंग। बेसिकली हर एक कंट्रीज़ की अलग अलग न्यूज़ेज होती हैं जो कि पर्टिकुलर करेंसी पेयर्स पर अफेक्ट डालती हैं कुछ पर्टिकुलर टाइम के लिए, और उसका फ़ायदा उठा के आप अपनी नॉलेज में भी गेन कर सकते हो, आप स्किल्स भी इंप्रूव कर सकते हो, प्लस आप ड्रास्टिकली चेंज कर सकते हो अपने प्रॉफिट्स को जो आपके मंथली या फिर डेली प्रॉफिट्स रहते हैं अगर कोई न्यूज़ इवेंट है तो। अब यहाँ पर हर मंथ में कुछ मेजर news events होते हैं जिनका इंपैक्ट ज़्यादा देखने को मिलता है, और कुछ स्मॉल इवेंट्स होते हैं या फिर आप बोल सकते हो उनका इंपैक्ट आपको कुछ कम पिप्स का देखने को मिलता है। कैसे आप इनको आइडेंटिफाई कर सकते हैं, कहाँ से आपको इनके बारे में पता चलेगा, बेसिकली कैसे आप इनको एनालाइज कर सकते हैं, ये बहुत सारे लोगों का क्वेश्चन रहता है कि आप news events को कैसे एनालाइज करते हो। जो मैं सारी इन्फॉर्मेशन देता हूँ आपको सिग्नल ग्रुप्स के ऊपर, news events जो मैं कवर करता हूँ, मैं अपना एनालिसिस बताता हूँ डायरेक्शन में कौन से डायरेक्शन में जाने वाला हूँ, कौन से करेंसी पेयर पर, ये सारी चीज़ें आपको मैं डिटेल में बताने वाला हूँ। एंड I hope आपकी नॉलेज में कुछ इजाफा होगा इस वीडियो के बाद। तो स्टार्ट करते हैं वीडियो को। उससे पहले आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा तो अभी भी सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन जरूर दबा देना ताकि एक भी वीडियो आपसे मिस ना हो। चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम बात करते हैं कि किसी भी न्यूज़ को आप कैसे पता कर सकते हो वो न्यूज़ कब रिलीज़ होने वाली है या फिर बेसिकली पूरा कैलेंडर आपको कहाँ मिलता है। ऐसी बहुत सारी वेबसाइट आपको दिख जाएंगी, investing.com या फिर आप बात कर सकते हैं FX Street। ऐसी बहुत सारी वेबसाइट है जहां पर आपको पूरा कैलेंडर मिलता है, आपको हर एक न्यूज़ वहां पर दिख जाती है, कौन सी डेट को है, किस टाइमिंग पर, अगर जिस भी कंट्री में आप रहते हैं वहां का टाइम जोन आपको सेलेक्ट करना है और एग्जैक्ट टाइम आपको पता चल जाती है। वो न्यूज़ेस कितनी ज़्यादा पावरफुल हो सकती हैं वो आपको वहां पर पता चल जाता है। अगर आपकी 1 स्टार की न्यूज़ है वो आपको डिनोट करती है कि ज़्यादा इंपैक्ट इस पर शायद नहीं दिखे, 2 स्टार की न्यूज़ है थोड़ा ज़्यादा रहता है, 3 स्टार की आपकी मैक्सिमम रहती है कि ये इंपैक्टफुल न्यूज़ है। इस तरीके से आप वो जज कर सकते हो। अब बात करते हैं कैसे आप इन न्यूज़ेस को एनालाइज कर सकते हो, एंड फिर मैं बताऊंगा कि अगर आप सिग्नल ग्रुप में ज्वाइन हो किसी में भी तो आप उसको कैसे फॉलो कर सकते हो प्रॉपर्ली। तो सबसे पहले आपको अपडेटेड रहना बहुत जरूरी है। जो भी ये वेबसाइट्स हैं, जो कैलेंडर आपको दिखता है इकोनॉमिक, वो सारी न्यूज़ेस आपको पता होनी चाहिए। कौन कौन सी आपको फ्लैश न्यूज़ेस मिल रही हैं वो आपको पता होना चाहिए। इससे आपके जितने भी इकोनॉमिकल इंडिकेटर्स हैं, फाइनेंशियल न्यूज़ेस हैं, इकोनॉमिकल इवेंट्स हैं, जो बैंक डिसीजंस है, वो सारे आप उनसे अवेयर रहोगे। उसके बाद में आपको ये देखना है कि कौन सी न्यूज़ कितनी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो सकती है, कितना ज़्यादा अफेक्ट डाल सकती है। फॉर एग्जांपल कोई जीडीपी की न्यूज़ है या फिर आपकी अनएम्प्लॉयमेंट या जो बेसिकली एम्प्लॉयमेंट की न्यूज़ है, वो कितना इंपैक्ट डाल सकती है, या फिर कोई अदर न्यूज़ है, कौन सी करेंसी के ऊपर न्यूज़ है, वो आपको देखना ज़रूरी है। फॉर एग्जांपल जैसे कि मैं आपको बताता हूँ कि nfp month का बिगेस्ट इवेंट है, उसका रीज़न ये है कि वहाँ पर जितनी भी पूरे मंथ का डेटा रहता है, अनएम्प्लॉयमेंट का, जितनी जॉब्स गेन हुई हैं, जितनी जॉब रिलीज की गई हैं, हाउस होल्ड एम्प्लॉयज़ या फिर गवर्नमेंट एम्प्लॉयज, सारा डेटा रिलीज होता है एक दिन को। और यूएस मार्केट जो यूएस इकोनॉमी है, वर्ल्ड की बिगेस्ट इकोनॉमी है, इसलिए उसका इंपैक्ट ज़्यादा देखने को मिलता है। तो इसी तरीके से आपको जज करना होता है कि कौन सी न्यूज़ ज़्यादा इफेक्टिव हो सकती है, और वो आपको धीरे धीरे पता चलेगा जब इन सारे न्यूज़ेस के ऊपर आप एक्टिव रहोगे, छोटी से छोटी न्यूज़ेस को आप क्लोजली मॉनिटर करोगे। अगर आप investing.com use कर रहे हैं तो आपको अगर यूएसडी की न्यूज़ दिख रही है, वहां पर आपको करेंसी दिखाई देती है। अगर यूएसडी के आगे आपको 3 स्टार या 2 स्टार की न्यूज़ है, इसका मतलब यह है कि ये जो न्यूज़ है यूएसडी के लिए है, यूएस डॉलर, और इसका इंपैक्ट यूएसडी के पेयर्स के ऊपर पड़ेगा। अब जिस करेंसी में यूएसडी आपके सेकंड नंबर पर है उसका इंपैक्ट आपको अलग मिलेगा, और जिसमें फर्स्ट नंबर पर है उसका इंपैक्ट आपको ऑपोजिट मिलेगा। इसमें बहुत सारे लोग कंफ्यूज होते हैं। फॉर एग्जांपल यूरो यूएसडी के ऊपर आपको अगर इंपैक्ट अपवर्ड डायरेक्शन में आपके जाने की प्रेडिक्शन है, और अगर आप ट्रेड ले रहे हो यूएसडी कैड के ऊपर, तो आपको उसका ऑपोजिट इंपैक्ट देखने को मिलेगा जो कि डाउनवर्ड। तो अगर यूएसडी बाद में है और पहले इसका बहुत ज्यादा अफेक्ट पड़ता है कि जो करेंसी पेयर है, तो वो आपको वाइजली चूज करना है और उसके अकॉर्डिंग ही आपको एनालाइज करना है। ऐसे ही अगर आपका जीबीपी की कोई न्यूज़ है तो आपके जीबीपी पेयर्स के ऊपर इंपैक्ट पड़ेगा। अगर आपकी सीएचएफ की कोई न्यूज़ है तो उसके ऊपर इंपैक्ट पड़ेगा। बेसिकली सारी करेंसीज के ऊपर अकॉर्डिंगली इंपैक्ट पड़ता है। अगर न्यूज़ आपकी जीबीपी की है तो हो सकता है आपका दूसरी करेंसीज के ऊपर भी थोड़ा बहुत इंपैक्ट देखने को मिले, बट जो मेजर इंपैक्ट है वो आपको सेम करेंसी पर ही मिलेगा। अब जो न्यूज़ आर्टिकल्स रहती हैं, जो रिपोर्ट्स रहती हैं, उनकी टाइमलाइंस को कंसिडर करना आपको बहुत जरूरी है कि जो मार्केट प्राइस है उसको ऑलरेडी कंसिडर कर चुका है, तो वहां पर आपकी चीजें ऑपोजिट जा सकती हैं, उसके अकॉर्डिंग आपको अपनी थिंकिंग को चेंज करना होता है। जो भी न्यूज अवेलेबल है आपके इन प्लेटफॉर्म्स के ऊपर, फॉर एग्जांपल investing.com, अब किसी भी न्यूज पर अगर आप क्लिक करते हो जो आपको अवेलेबल है इन प्लेटफॉर्म्स के ऊपर, इन वेबसाइट्स के ऊपर, तो वहां पर आपको उसके रिगार्डिंग पूरा डेटा मिल जाता है, आपको हिस्ट्री मिल जाती है कि लास्ट मंथ्स में कितना डेटा रिलीज हुआ है। वहां पर आपको प्रीवियस का एक कॉलम मिलेगा, उसके बाद में आपको एक्चुअल का कॉलम मिलेगा, फोरकास्ट का कॉलम मिलेगा। ये तीन कॉलम आपको दिखाई देते हैं। जो प्रीवियस डेटा रहता है उसके बेसिस के ऊपर फिर फोरकास्ट किया जाता है और उसके बेसिस के ऊपर फिर प्रेडिक्ट किया जाता है कि इस बार क्या एक्चुअल डेटा हो सकता है। अब यहाँ पर ये जो फोरकास्ट है ये अलग अलग वेबसाइट्स की आपको अलग अलग देखने को मिल सकती है, तो आपको रिलायबल सोर्स ढूंढना है और किसी भी फोरकास्ट के ऊपर आपको कंप्लीटली बिलीव नहीं करना है। कभी कभी आपको देखने को मिलेगा, अगर आप चेक करते हो FX street के ऊपर या फिर investing.com के ऊपर या फिर और अलग वेबसाइट्स के ऊपर, तो आपको डेटा अलग अलग मिल सकता है, डिफर कर सकता है। तो अगर मैं इस चीज को समराइज करूं जो मैंने अभी आपको पूरा बताया, सबसे पहले आपको किसी भी एक वेबसाइट के ऊपर मैं सजेस्ट करूंगा investing.com, वहां पर आप डेटा चेक कर सकते हो। उसके अकॉर्डिंग अपने अपडेटेड रहो कैलेंडर से, किस दिन कौन सी न्यूज होने वाली है, जो मेजर न्यूज़ेस रहती हैं, nfp, ppi, cpi, BOC, इस तरह की कुछ मेजर न्यूज़ेस आपको देखने को मिलती हैं। और जो बाकी की न्यूज़ेस रहती हैं वो भी आपको चेक करना जरूरी है। फॉर एग्जांपल 4 PM पर अगर आपकी कोई न्यूज़ दिख रही है GBP की और 3 स्टार की आपको न्यूज़ मिल रही है और उसके साथ आपको कुछ और न्यूज़ेस भी मिल रही हैं और वो भी 1 स्टार 2 स्टार की है, तो आप कलेक्टिवली अगर आपकी 5-6 न्यूज़ेस आपकी एक साथ आ रही हैं और आपकी 1 2 3 स्टार या फिर 2 स्टार की न्यूज़ेस हैं, तो आप उसको एक इफेक्टिव न्यूज़ मान सकते हैं और उसके साथ आप जा सकते हैं। उसके बाद में आपको अपडेटेड रहना जरूरी है कि क्या फ्लैश न्यूज़ेस चल रही हैं और बाकी न्यूज़ेस इस न्यूज़ को किस तरीके से अफेक्ट कर रही है। ये तभी होगा जब आप हर रोज अपडेटेड रहोगे सारी न्यूज़ेस से, तब आपको पता चलेगी कौन सी न्यूज़ किससे कनेक्टेड है और उसी के बेसिस के ऊपर आप थोड़ा बहुत प्रेडिक्ट कर सकते हो। 100% आप किसी भी न्यूज़ को प्रेडिक्ट नहीं कर सकते because ये बहुत कॉन्फिडेंशियल डेटा होता है और इसीलिए इसका इंपैक्ट आपको इतना देखने को मिलता है। कभी कभी जो बड़े बड़े इवेंट्स है उनका इंपैक्ट भी आपको डोजी में मिल सकता है। ये कंप्लीटली बेस्ड होता है डेटा के ऊपर कि उस मंथ का उस पर्टिकुलर इवेंट का डेटा क्या रिलीज हुआ है। सो इस तरीके से आप एनालाइज कर सकते हो, थोड़ा बहुत प्रेडिक्ट कर सकते हो। अब मैं बताता हूं कि मैं किस तरीके से न्यूज शेयर करता हूं और आप उसके ऊपर कैसे ट्रेड ले सकते हो। सबसे पहले आपको ग्रुप में मैसेज आता है, आपको करेंसी पेयर दिया जाता है कि इस करेंसी पेयर पर किसी भी पर्टिकुलर न्यूज का इफेक्ट पड़ने वाला है या फिर यहां पर आपको इंपैक्ट दिख सकता है। मैं एक एग्जांपल के थ्रू समझाता हूं। फॉर एग्जांपल मैं nfp की बात करता हूं। मंथ के फर्स्ट फ्राइडे को यूजुअली nfp होती है, 6 PM पर होती है नॉर्मली। तो फॉर एग्जांपल 6 PM पर nfp है तो आपको वहां पर टाइमिंग सबसे पहले करेंसी दी जाती है, यूरो USD major impact पड़ता है। फिर आपको टाइमिंग दी जाती है। अगर आप एक binomo के यूजर हैं वहां पर आपको 1 मिनट की टाइमिंग सेलेक्ट करनी होती है, 6:01 की एक्सपायरी टाइम आपको सेलेक्ट करके रखना होता है। फिर आपको एग्जैक्टली 6 बजने से, मतलब 6 बजने से 10 से 15 सेकंड पहले आपको ट्रेड प्लेस करनी है किसी भी डायरेक्शन में, जो भी आपको एनालिसिस लगता है। अगर आपको अपवर्ड में लग रहा है तो अपवर्ड में कर सकते हैं, डाउनवर्ड में आपका एनालिसिस के साथ डाउनवर्ड में कर सकते हैं। उसके बाद मैं अपना एनालिसिस शेयर भी करता हूं कि मैं किस डायरेक्शन में जाने वाला हूं। अगर आपका एनालिसिस उससे मैच करता है या फिर आपको ठीक लगता है तो आप फिर मेरे एनालिसिस के साथ भी जा सकते हो। एंड इस तरीके से आपको ट्रेड प्लेस करनी है बिफोर the impact, मतलब 15 सेकंड्स पहले। अब इसके बाद आता है रिवर्सल, वो मैं कवर करने वाला हूं नेक्स्ट वीडियो के अंदर। जैसे कि मैंने आपको बताया कि मैं डेडिकेटेड एक रिवर्सल के ऊपर वीडियो बनाऊंगा। जो लोग भी मुझसे क्वेरी कर रहे हैं टेलीग्राम के ऊपर, अगर आप एक olymp trade के यूजर है वहां भी आपको क्लियर बताया जाता है ग्रुप के ऊपर करेंसी पेयर, फिर आपको जो न्यूज है जिस टाइम पे फॉर एग्जांपल 6 PM, तो 6 PM से 30 सेकंड्स पहले आपको 1 मिनट की ट्रेड प्लेस करनी है, जो कि एग्जैक्टली 6 PM and 30 seconds पे क्लोज हो जाएगी। तो इस तरीके से आप ट्रेड प्लेस कर सकते हो इंपैक्ट के ऊपर। रिवर्सल के ऊपर मैं एक डिटेल्ड वीडियो बनाने वाला हूं ताकि आपका पूरा क्लियर हो। इसके बाद ही तुरंत बाद ही आपको रिवर्सल की वीडियो मिल जाएगी। जो जो लोग सिग्नल ग्रुप में ज्वाइन है प्लीज अपना प्यार जरूर दिखाइए कमेंट सेक्शन में, और जो नहीं है अगर वो ज्वाइन होना चाहते हैं मुझसे क्वेरी कर सकते हैं टेलीग्राम के ऑफिशियल आईडीज के ऊपर। जिन लोगों को नहीं पता है मैं binomo और olymp trade दोनों के लिए फ्री सिग्नल्स प्रोवाइड करता हूं, आप ज्वाइन हो सकते हैं, फ्री ऑफ कॉस्ट है, कोई चार्जेस नहीं है।
एक छोटा सा प्रोसेस है जो आप कंप्लीट कर सकते हो with in 4 to 5 minutes. After verification आपको ग्रुप में ज्वाइन कर दिया जाएगा। जैसे ही आपने डिटेल भेज दी है विद इन 24 आवर्स आपको ज्वाइन कर दिया जाता है। कभी कभी ये डिले भी हो जाता है, ये चीज मैं एक्सेप्ट करता हूँ because मैं अपना सपोर्ट खुद हैंडल करता हूँ। किसी और पर्सन को मैंने सपोर्ट अपना नहीं दिया because वो कनेक्टिविटी नहीं रहती है। अगर मैं किसी से आपको आंसर्स करवा रहा हूँ तो वो कनेक्टिविटी और वो टच जो रहता है वो आपको भी फील नहीं होगा, इसीलिए मैं अपना सपोर्ट खुद हैंडल करता हूँ और कभी कभी उसमें डिले भी होता है। तो I hope आप उस चीज़ को समझेंगे। चलिए, ये थी हमारी न्यूज़ इंपैक्ट की वीडियो और जो भी चीज़ें हैं, जो भी डाउट्स हैं आपके क्लियर हुए होंगे news events के बारे में और आप खुद से भी एनालाइज कर पाएंगे। इस चैनल का मोटिव ही है, आपको किसी पर्सन के ऊपर रिलाय नहीं होना, चाहे वो मैं खुद भी हूँ, आपको खुद से डिसीजंस लेने हैं। news events भी आप खुद से कैसे प्रेडिक्ट कर सकते हो वो भी आपको देखना है। एट the end अगर आप सही न्यूज़ नहीं भी प्रेडिक्ट कर पा रहे हो, आप अगर एनालाइज ठीक से नहीं भी कर पा रहे हो, फिर भी आपका गेन होगा नॉलेज, ट्रस्ट मी। अगर आप पूरा मार्केट किससे अपडेटेड रहोगे, सारी न्यूज़ेस देखोगे, आपकी कुछ ना कुछ चीजें अच्छी होंगी। ये थी हमारी आज की वीडियो। I hope आपको पसंद आई होगी। लाइक जरूर करना अगर आपको अच्छी लगी हो तो। मिलते हैं हमारी नेक्स्ट वीडियो में। Telegram channel ज्वाइन कर लेना अभी तक नहीं किया है तो। सब्सक्राइब कर दीजिए चैनल को, 1 से 2 सेकंड लगते हैं, ज्यादा टाइम नहीं लगता है। बहुत इंफॉर्मेटिव कंटेंट मैं आपके लिए लाने का ट्राई करता हूं। मिलते हैं हमारी नेक्स्ट वीडियो में। फिलहाल के लिए इस वीडियो को एंड तक देखने के लिए thank you very much, bye bye.